सब्सक्राइब करता हूं सभी को दीपावली की हर्दिक शुपकामनाई मेरी और से ये दिवाली कसम खालो की अगली दिवाली में आपके पास नौकरी जरूर होगी ठीक है कैसे होगी मैं अभी आपको बताता हूं कुछ बाते मेरी सुन लो कुछ अगर आपको लगेगी हाँ यहां से हम कोई बात उठा सकते हैं यहां से हम कोई चीज ले सकते हैं तो जरूर ले लो देखो भाई आज कशो मारा टॉपिक है किसी भी एक्जाम को कैसे क्रैक करें सिंगल एटेम्ट में. एक बात ध्यान में रखना. बहुत प्रेशर आता है सुन करके जब आपको यह चुनवाती है कि कोई भी एकजाम एक एटेम्ट में निकाल करके दिखाओ, लेकिन मैं तुनको एक रास की बाध असाहता हूँ, हर एकजाम एक ही एटेम्ट में निकाला आ अब तुम कहोंगे सर कोई जानने आ ले थे हमारे फला फला आदमी वो तो चौती बार में बैंक का पेपर निकाल ले थे तो भाया वो सीरियस चौती बार में युए होंगे पहली बार पेपर देखने कहे होंगे दूसरी बार थोड़ी सी माइनत करके पेपर देने कहे होंगे तिसरी बार क्या बता है तो हमेशा याद र cherry ने एक बात कही है कि 20 परसेंट जो होती है और 80 परसेंट जो होते हैं तुम अतर के लो यहाँ है को ले लो यहाँ भी तो उतार चाड़ा हो आते हैं तुम्हारे जीवन में नहीं आते हैं कि कि नहीं आते हैं, जैसे ही कोई नया एक्जामा है, उसको एक नया IPO माल लो, IPO में भी लोग क्या करते हैं, अप्लिकेशन डालते हैं, लग की बात है खुला, लग की बात है नहीं खुला, वहाँ प्योर लग की ओपर काम होता, यहां तो फिर भी तुमको इतनी की सहुलियत मिल लई है, कि यहां लग जो है, वह आपके वर्क डिसाइड करेंगे, वह आपकी टर्म्स डिसाइड करेंगे, कि आप किस तरीके से काम करते हैं, देखो बड़ा मेहनत तो तुमको करनी पड़ेगी, तुमने लाइनी ऐसी चुनी है, यहां फुरी फंड में कुछ नहीं होता है, समझ में आई बात, महनत आपको करनी पड़ेगी, बस अगर आपने दिमाग लगा करके महनत की, तो वाकई आप सही रास्ते पर चलोगे, और सही रास्ते पर चलोगे, तो मंजिल आज नहीं पहुच हो, क्योंकि रास्ता आप निकल चुना है, तो हमेशा ध्यान में रखना कि 80% आपकी psychology काम करती, जो आप कहते हो न, motivation, motivation एक source of energy है, जो आप बौरो करते हो किसी से, आपको energy कभी बौरो नहीं करनी किसी से, आपके अंदर खुदी की कोई energy नहीं प्रिडूस हो रही है और नहीं प्रिडूस हो रही है, तो फिर ये बताओ, ये भीक में मांगी हुए energy, ये दूसरों को देख देख करके ललचा करके लोलुकता से मांगी है energy, ये कब तक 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 तुम्हारे काम आएगी, कभी नहीं काम आएगी, मैं मिश्या एक बात कहता हूँ, जो वेक मैं बड़ा हो गया, मेरे पैरेंट अभी भी वरकिंग है, तो अगर मेरे अंदर ये आग नहीं आ रही है, इनकी वरकिंग बंद करानी, अब कुछ सेटल होना है, इतना सेटल होना है, घर भी समाल सकूँ, खुद को भी समाल सकूँ, इनको भी समाल सकूँ, और खुदना खा फिर आप कहते हो तरह मोटिवेशन चाहिए मोटिवेशन मतलब यह है कि तुम बहुत कमजोर आद्वी हो तुम्हारे अंदर खुद की कोई नहीं एनर्जी है तुमको यहीं नहीं पता है तुम्हारा वाई नहीं क्लियर है काल डगलस कि जीवन में इंसान नई बुलंदियों क अगर उसका डबलू ह हाउ के पीछे दुनिया भाग रही है वाई के बहा डग ने जिनके पीछे दुनिया भाग रही है समझ वाई बात मतलब अगर आपके मैंड में यह बात बिलकुल एंडब कीओ करना है मुझे कोई भी गॉर्मेंट जॉब क्यों निकालनी है तो याद रखना इसक्यों में बहुत ताकक होती है कोई तुम्हें हरा नहीं सकता है और यकीन मानों तुम बहुत स्वेशल मैं मजाग नहीं करूं यहां पर आकर के बोल लो मैंने देखा है ऐसे ऐसे लोगों को इशा से टॉपर रहें वो एवरेज जिन्दिगी बितार है क्यों कब किसकी बुद्धी पलड़ जाए कब किसका सिक्का उचल करके उसके क्या वोलते खाने में गिर जाए वो ही नहीं चानता मेरे सर एक थे हम लोग जोशी सर कहते है तो तो ऐसे एक बात चल ली थी वापर कि बच्चा बड़ा कमजोर था तो सब लोग कहरे थे अरे यार यह कुछ नहीं कर पाएगा लाइफ में लेकिन वो कुछ नहीं बोल ले थे ठीक है अच्छा मेरे टाम सुन से अच्छे थे तो मैंने यह कहा कि सर एक बात आ यह आप क्यो नहीं कर पाएगा आप तो हमेशा इ ही नहीं सकता तो मैं कैसे किसी का बविश नरधारित कर दो कि यह कुछ नहीं कर पाएगा और मैं रियालिटी में बताओं आज वो बंदा आई थिंक मैं अभी कुछ समय पहले मुझे बात हुई थी फेस्बुक की थुरूई बात हुई थी तो वो कैनेडा में था इसने बिट्स से किया है बिट्स पिलानी से और वो बंदा जिसका कोई पूरा नाम नहीं लेता था लोग उसका शौट फॉर्म लेते थे ठीक है पी अन्प्रेडिक्टेबल इसको ड्राइव आप ही को करना है अगर आप लेजी हो काहिल हो है ना चीजों परे होगा क्या बुलते हैं इसको अंग्रेजी में बहुत अच्छा ना आप दिया जाता है इसको तालने वाली प्रवत्ति के हो तो फिर यह मान करके चलना भश्युक तुगोरंदिकार में और यह जीवें नहीं करवाएगा तो अगले शड करवाएगा लाइफ मे अगर आपने एक से लेकर के तो तिस साल के बीच में, Morinig Welcome इसे लेकर के जब तक जीयोके तब तक महनत करनी पड़ेगी और खेराती भड़ी जिन्दिगी जीनी पड़ेगी दूसरों के अधिन रहना पड़ेगा, सब को बॉस बोलना पड़ेगा, सब को सर बोलना पड़ेगा, किसी प्राइवेट कंपणी में काम करके बर देख लोग, एक से एक अजीब को गरीब लोग आते हैं, तुमको उनकी जीव जूरी करनी पड़ेगे, चमच नहीं बात, और अगर तुम चाहते हो कि जीवन तुम्ह प्राइवेट कंपनी इसके चक्कर में अगर आप पड़े, तो फिर आपकी अपनी कोई लाइफ ने, पैसा होगा, पैसा नोड़ाउट सबके बास होता, कोई थोड़ा सा भी दिमाग लगा ले, उपन मार्केट ए इंडिया की, पैसा कोई भी बना सकता है, थोड़ा सा रिस इतना भी तुन्हीं कॉन्फिडेंस है, तब भी तो देख रहा हो मुझको, उत्रहीं कॉन्फिडेंस होता कि अगर मैं एक बिजनस डालूंगा, और उस बिजनस को एक वेंचर कर रूप देदूंगा, तो आप यहां होते ही, इस समय तो आप मार्केट में होते हैं, किसी से किसी से सावान खडीज रहे होते हैं, कुछ प्लानिंग कर रहे होते हैं, लेकिन आप यहां कोपी पेन लेकर बैठे हो कर आप यह देख रहा हूँ, तो कहीं न कहीं आप कंफूज इनों भाईया, और कंफूजन क्रिएट्स के औस क्यूरियोसिटी ने के औस ठीक है, इसका म अगर आप सब्स्रिप्शन लेते हो, तो आपको लाइफ क्लासे, स्ट सीरीज, क्लासे, डाउट क्लेरिक सेशन मिलेंगे, इसके अलावा सभी एजुकेटर्स के दौर आपको एक लाइफ स्रेक्शर कोर्स प्रोवाइट किया जाएगा, आपके एक्जाम की फुल तैयारी हो जाओ सर्च करो, जिस भी एक्जाम की आप कर रहे हो, तैयारी, बहुत सारी फ्री क्लासे डेली बेसे पर देखने को मिलेंगी, 24 महिने, 12 महिने, 6 महिने का प्लान है आपका, जिसमें अगर आप मेरा कोड लगाओगे, तो आपको 10% को आफ मिलेगा, साधी साध आप मेरी ब् दिखा हुआ है, वो क्या है, पढ़ हो जरा, हाउ टु क्रैक एक्जामें सिंगल एटेमन, एक बात मेरी सुनो, अभी तक जो हुआ, सब भूल जो, अगर बुरा हुआ, अच्छा हुआ बन भूलना, कुछ भी अगर अभी तक बुरा हुआ है, सब भूल जो, और अब आगे स दे, देखो, ये दीपा वली है, आपको पता है, आज शुटी दिवाली है, कल बड़ी दिवाली होगी, बरसों, कुजराती कैलेंडर के साब से नया साल लगचा है, उस नया साल को अपना भी नया साल मानू, और एक नई शुर्वात तो, और ये नई शुर्वात इतनी तग मांजिल मिली जाए, क्योंकि उसी on the way है, रास्ता कला चुल लिया, मांजिल कभी नहीं मिलीगी, जितना तेज चलो, एक दूसरा वीडियो भी मैं भी लाओंगा, जिसमें स्टूडेंट्स की बेसिक प्रॉब्लम जो आती है, उसको आज बताऊंगा, उसके ओपर जड़ा द आपने देखा होगा, CDS से एक्जाम जब UBSC के वेबसाइट पर आता, सिलेबा सिकाता, वो मज़ाख में दिया होता है, वो complete एक रीजन है, जिसमें आपको यह बताएगए आए, हम सवाल यहीं से बूचें, तुमको क्या लगता है, कि तुम जोगरफी जैसे आया है, इंड इसमें, उससे कुछ बूचा ही नहीं जाना है, फिर तुम काओगे सद दिल है की मानता नहीं, तो यहां दिल को नहीं मनाना है, समझा ही बात, यह चादी नहीं एक्जाम, क्यों तुम्हारा युद्ध है और इसमें चल कपट सब लगता है, अब यह चल कपट के मतलब यह न नहीं है, भगवान तो बहुत दूर की बात है, तो सिलेबस जो होता है, वो 100% है, आपकी जीवन में 100% रोल प्ले करता है, उसको पहले देखो, लिखो, प्रिंट आउट मार करके पुरी दिवार में छाप डालो उसको, और तब तक उसको देखो, जब तक तक तुम्हें अपनी डूटी समझो, अपना सिलेबस समझो सबसे पहले, नहीं पढ़ना सोजाओ, सबसे बेटर चीज़ है, समझ आई बात, दूसरा, बाकईएर पेपर आपके बास होने चाहिए, जोकि अगर आपके अस बाकईएर पेपर नहीं है, तो आप क्या करोगे, आप ट्रेंड नहीं समझ पाओगे, पेपर का ट्रेंड फैंड गया होता है, और कभी-कभी इस ट्रेंड में रिवर्सल भी आता है, मतलब दोजा 13, 27 सत यही तो मैंनत करनी है, क्यों हो तो, 35% के लिए भी नहीं कर पाओ, दिमाग तो लगाओ, पेपल टफ नहीं है, तुम्हारे तरीके बढ़े पुराने, बढ़े गंदे बद्धे तरीके हैं तुम्हारे, ठीक है, बुरा मतमान जो मैं बता रहा हूं, उन चीजों को seriously आओ, क्यो नोट गेट what you want, you get only what you deserve, वही मिलता है जिसके आप हक्तार, वो नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, वो अगर मिलिया है, तो भारत के इतने समय, 16 करोट वो होते हैं प्रधान मंतरी, क्योंकि हर कोई बनना चाहता है, नहीं लोग नहीं भी बनना चाहते हैं, ठीक है, हर एक जिल बहुत पहली की बातों तुम बता रहा हो, रेलवे के जूनियर इंजीनिर का इक साहते हैं, और मैंने देखा हुआ पर जियास आती है, हमेब दो आप्शन थे, एक मनोहर पांडे सहाब की अरिहंत की बुगले आता मैं, और एक लूसेंट की बुगले आता मैं, मैंने देखा लाया पढ़ा, आउड ओफ, I think 37 questions, 29 बिल्कुल सही थे, चार तुक्के बारे वो भी बिल्कुल सही हुआ, पतली से किताब में 33 नंबर मैंने कर ली है, आउट ओफ 37, चार नहीं आते नहीं थे, करेंट अफेर थे, छोड़ो अटाओ, इंको इतना प्यार नहीं है, जीक है, अपने को तो क्या है न, पेपर निकालना, आपको टॉप फोनी जणना है, टॉप करने के लिए रंग लीती नहीं, यह वाद ध्यान रखे, टॉप करने के लिए तो फिर जैसे क्लाश 10 तो आप पढ़ते थे, वैसे पढ़िए सब कुछ पढ़िए फिर, उतना डाइम भी न थोड़ी न, आपको पेपर पास करना है भईया, उसे साफ से सोचो, फिर आते हैं नोट्स पर, अगर आप अपने नोट्स नहीं बना रहे हो, तो यह समझ लेना, यह स्टेप बूल जाना, फिर यह स्टेप नहीं हो पाए न, इसलिए कुछ भी करो, अपने नोट्स जरूर बनाओ, और छोटी-छोटी तरीकों से नोट्स बनाओ, जैसे फॉर एक्जाम्बल मैं किस तरीके से नोट्स बनाता था, जैसे मैं एक छोटा था एक्जाम्बल अगर आपको दूँ किस के उपर, जैसे फॉर एक्जाम्बल बालो मैंने मैंने मैं आटर के उपर दिया, तो म इसे होने चाहिए शॉर्ट नोट्स होने चाहिए और वो उस भाषा में होने चाहिए जो भाषा आपको समझ में आती जैसे मैं फ्लोचाल बनाता था ठीक है मैं क्लाउड बना बना करके लिखता था तो मैंने इस तरीके से कई सारे अपने मार्थ दे रखे थे कि क्लाउड का म आप लोगों को नहीं करता है, शॉर्ट नोट्स बनाओ और रिवीजन, रिवीजन का तो इंजेक्शन लगाना है, समझा ही बात, जो बंदा रिवीजन नहीं करता है, वो समल्लो 80% भूलने की काबिलियत रखता है, तो 60% का 80% अगर तुम भूल गे तो 12% करके आओगे, समझा आपका फाइनल एटेम्ट होगा, ये बात हमेशा ध्यान में रखना, और मेरा ये भी मानना है, कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, तो कभी भाईया उसको बोज समझ करके बात करना, उसको इंजवाए करो, जो बंदे ने पढ़ाई में मज़े ढूंद लिए, उस आद करता हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, सब्स्राइब करना चैनल को, और बेल आइकन प्रस करना, कमेंट करके बताना, टेलिग्राम चैनल हैं हमारा एक्ड़ी डिफेंस स्कॉर्ड उसको भी जूइन करना, सब्स्राइब करना, सबी को शुब दीभा वली, जैह जेशिरा!